Hello friends, welcome to foods engineer by Lakshmi. देश भर में कोरोना वायरस की दूसरी लहर ने तबाही मचा दी है। लगातार कोरोना के बढ़ते मामले चिंता बढ़ा रहे हैं। कोरोना वायरस से लड़ने के लिए आपकी इम्यूनिटी का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है। मजबूत इम्यूनिटी शरीर के कई वायरल इन्फेक्शन से बचाने में मदद कर सकती है। इस महामारी से बचने के लिए स्वास्थ्य, स्वच्छता और इम्यूनिटी का पर खास ध्यान देने की ज़रूरत है। तो चलिए आज मैं आपको छः ऐसे फूड्स बता रही हूँ, बताने जा रही हूँ जिसे आप अपने ब्रेकफास्ट में शामिल करके अपनी इम्यूनिटी को मजबूत बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इसमें सबसे पहले नंबर में आता है oats. Oats को सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद माना जाता है। Oats में एंटी माइक्रोबियल गुण होते हैं जो इम्यूनिटी को मजबूत बनाने में मदद कर सकते हैं। Oats को आप, आप नाश्ते में बहुत ही आसानी से शामिल कर सकते हैं। सेकेंड है anjeer. Anjeer एक ऐसा फल है जिसे कच्चा और सूखा दोनों तरह से खाया जा सकता है। anjeer में कई सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं जैसे मैग्नीज, पोटेशियम, फाइबर और एंटीऑक्सीडेंट आदि। anjeer को नाश्ते में शामिल कर अपने इम्यूनिटी को मजबूत बनाया जा सकता है। थर्ड है पपीता। पपीता एक ऐसा फल है जो बड़ी आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगा। पपीते में विटामिन बी, फॉलेट और पोटेशियम भी अच्छी मात्रा में पाया जाता है। पपीते को नाश्ते में शामिल कर इम्यूनिटी को मजबूत बनाया जा सकता है। चौथा है दही। गर्मियों का मौसम में ऐसे में दही का सेवन करना सेहत के लिए फ़ायदेमंद होता है। आपको बता दें कि दही में पाए जाने पोषक गुण इम्यूनिटी को मजबूत बनाने में मदद कर सकता है। पांचवा है आंवला। आंवले को विटामिन सी का सबसे अच्छा सोर्स माना जाता है। विटामिन सी इम्यूनिटी के लिए भी अच्छा माना जाता है। इम्यूनिटी को मजबूत बनाने के लिए आप आंवले को नाश्ते में शामिल कर सकते हैं। छठा है सेब यानी कि apple. सेब में विटामिन, मिनरल और एंटीऑक्सीडेंट के गुण पाए जाते हैं। सेब को सेहत के लिए बहुत लाभकारी माना जाता है। सेब के सेवन से इम्यूनिटी को मजबूत बनाया जा सकता है। अगर आपको मेरी ये वीडियो ज़रा भी इन्फॉर्मेटिव लगी है तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें।
मिलते हैं अगले वीडियो में। टिल then bye bye.